नमस्कार साथियों एक बर फिर मैं दिपंकर समद्दर चार्टर अपका दोस्त और बिजनेस ग्रोथ असुसेट व्यापार को डूगने से बचाना व्यापार को चलाने से भी ज़्यादा इंपोर्टेंट है क्यूंकि अगर व्यापार डूग गया तो चलाएंगे क्या यह जिससे आप अपने व्यापार को बचा सकते हो रहें सबसे पहली बात है नॉलेज और क्रेडेंशियल अगर आप बिजनेस चला रहे हैं तो हर कोई पूस्ते बिजनेस का मालिक कोन है आपको एक चोटा से एक्जांपल देता हूं कि टाटा कंपनी ने बहुत सारे चोटे-च कारण एक स्टेबलीटी लाता है अगला बहुत इंपॉर्टेंट कारण होता है बिजनेस बंदोने का वह है कि मैं किसी पर जाधा ट्रस्ट कर लिया और उसने मुझे द्धोका दे दिया यह सबनों ट्रस्ट हमको जाधा कब करना पड़ता है जब या तो हम लोग को सच में स कर लिए इसका मतलब वो क्या कर रहा है आपको कोई मतलब नहीं ऐसा नहीं होना चीए आप ट्रस्ट करिए लेकिन ट्रस्ट के साथ रिपोर्टिंग 100% रखिए अगर किसी को रिपोर्टिंग देने में प्रॉब्लम हो रही है वैसे व्यक्ति को आपको रखना कोई भी ज़र करोगे तीसरा इंपोर्टेंट चीज प्रोसेस है अभी क्या होता है कि हम लोगोंने कोई प्रोसेस बनाएं नहीं कोई काम होना चाहिए कोई आया कर दिया किसी और में बिना बताया कर दिया अगर आपके सिस्टम है कि भाई अगर कोई आता है तो फिर पहले इस फाइल में जोड़ी उसके बाद इंके बास जाएगा और हर जगा पहर का साइन होना चाहिए कोंसा क्योंसर अगरी एक परशन देना और बहुत सारे branches खुल लें बहुत सारा जगा आपका business बढ़ना चाहिए तो process is very important और process का training उससे भी जादे important आपने process बना दिया उसका training नहीं दिया तो आपके staff और आपके team member सही काम नहीं कर पाएंगे तो team टूपता है अच्छे staff भी चले जाते हैं सिर्विस ले क्यूंकि आपने process तो बनाया training नहीं दिया रहे नेक्स्ट पॉइंट जो करोडों का चीज है वह है documentation खर्चे हजारों के फाइदा करोडों का कैसे अगर आपने suppose करी किसी को पैसा दिया और पैसा दिया और अपने agreement खुद ही बोला कि एक paper में बना लेते हैं पैसा बचा लेते हैं लेकिन आप पैसे कितना दे रहे हो बीस लाग रुपए दे रहे हो एक हजार रुपए वकील को देने एक हजार रुपए अपने c.a को देने से आपको problem हो रही है तो फिर आपका दंदा डूबने का बहुत बड़ा चांसे से क्यूंकि documentation ही हमेशा आपको court मे documentation पे पूरा ध्यान देना जरूरी है पांचवा important चीज़ है discipline as a priority अगर आपके business में discipline priority नहीं है आप बोलतो यह आदमी बहुत अच्छा है लेकिन लेट आता है लेट आता है आप बहुत अच्छे होगे ठीक है लेकिन हमारे office में आपको समय पर आना पड़ेगा हमारे जो organization मे अगया उसी time के अंदर में करना पड़ेगा उसकी training अगर आपको नहीं तो हम training देने वाले लेकिन discipline बहुत जादा important है जिस चीज़ का जो discipline का rule बनाओगे वह proper communicate करके सबको सिखाए जरूर और discipline को बताईए कि अगर discipline नहीं माना जाएगा तो action लिया hundred percent जाएगा रहे चटवा point है automation अगर वैपार को manually कर रहें तो manual में गलती होने के बहुत जादा chances से रहते हैं उससे बहतर है कि हर process जैसे मैंने बोला process important तो process को automate करना उससे भी जादा important है क्योंकि process जितना automate होगा उतना जादा काम कर पाएगी company उतना जादा files process कर पाएगी उतना जादा माल बेज पाए competition में हार जाती है बहुत सारी company और डूबती भी है next point है internal control system internal control system में क्या होता है कि अगर कोई भी process में कुछ गडबड भी तो फिर वह पता चल जाता है exceptional reports मिल जाते हैं कहीं पर अगर कोईसी ने घुटाला किया तो वह भी cross check में पकड़ में आ जाता है internal control system इस तरीके से बनता है कहीं पर कोई problem नहीं आना चाहिए बहुत सारी company इसलिए डूपती है क्योंकि बहुत बड़ा वैपार करती हूं बहुत जादा पैसा आता है बहुत जादा turnover है बहुत जादा transaction है लेकिन उनका control नहीं है बहुत सारी चीजों पर अगर 10 process है तो दो में control नहीं और वो दो process के कारण revenue leakage फिलफरेज चोरी बहुत सारे चीजों के संभावन होती है जिसको वो कभी पकड़ नहीं पाता है क्योंकि transaction इतना जादा हो रहा है तो internal control system is must चाहे आपका बिजनस चोटा हो चाहे बिजनस बहुत बड़ा हो लास्ट बट नॉट दा लीस्ट आपका किला जो बनाता है कुछ ऐसा चीज कोई ऐसा टेकनोलोजी जो अपला रहे हो तो उसका पेटेंट करना जरूरी है क्योंकि जब ऐसा करते हो तो यह जो आई पीर यह भी एक property बहुत बड़े amount में sale होती है अगर आपका बहुत useful property और sale करने के लिए नहीं आपके business का नाम कोई और same नाम से use न आपका business को पूरा secure करने के लिए आठ चीज़ें बहुत important है इसको follow जरूर करिएगा आप जानते मेरे मिशन हैं हमेशा आप लोंकी मदद करना और समय पर सारी जानकारी देना तो बने रहेगे मेरे साथ आपका दिन जबरदस्त और शूप को